Maximum 32 inch TVs HD resolution में ही देखने को मिलती हैं, पर कुछ फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ भी आती है, लेकिन उनकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। बट आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ best in budget है फुल एचडी टीवी, जिसका मॉडल है T C L thirty two S fifty five hundred A F smart Android TV, जो काफ़ी अच्छे प्राइस टैग के साथ आता है। वो आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। फटाफट करते हैं इस बॉक्स को ओपन और टेस्ट करते हैं इसकी क्वालिटी एंड फीचर्स। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Shiv Tech Smart में। तो कुछ इस तरीके का बॉक्स आपको देखने को मिल जाएगा और ये इस टीवी के कुछ हाईलाइट फीचर्स यहाँ मेंशन किए गए हैं। वैसे यहाँ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, 2024 ये मॉडल आपको देखने को मिल रहा है। तो एक्साइटमेंट को कंटिन्यू करते हुए फटाफट बॉक्स को करते हैं ओपन। बॉक्स कंटेंट की बात करें तो टीसीएल की तरफ से अपने को एक यूजर मैनुअल मिल जाती है और साथ ही बॉक्स में वारंटी कार्ड मिल जाता है। वैसे इनवॉइस से भी आपको वारंटी मिल जाएगी। साथ ही टू टेबल टॉप स्टैंड मिल जाते हैं। स्टैंड प्लास्टिक के हैं लेकिन क्वालिटी काफी अच्छी देखने को मिल रही है। और साथ ही बॉक्स में वॉल माउंट भी मिल जाता है, तो इंस्टॉलेशन चाहे तो आप कर सकते हो या कंपनी से करवा सकते हो। और बॉक्स में अपने को मिल जाता है A V to R C A connector है। वैसे मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, काफ़ी यूजफुल है ये, क्योंकि मार्केट में अधिकतर मिलता भी नहीं है। आप चाहो तो डीवीडी कनेक्ट कर सकते हो, फ्री का सेटअप बॉक्स भी आप कनेक्ट कर पाओगे अगर आपके पास एचडी सेटअप बॉक्स नहीं है। और अपने को मिल जाता है एक प्रीमियम क्वालिटी का रिमोट, इसके फीचर्स की बात आगे करेंगे। साथ ही रिमोट के लिए अपने को मिल जाती है बैटरीज और टेबल टॉप के लिए अपने को मिल जाते हैं स्क्रू और फाइनली अपना टीवी। तो फ्रेंड्स, एक्साइटमेंट को कंटिन्यू करते हुए फटाफट मैं इसे करता हूं असेंबल। तो मैंने टीवी को असेंबल कर लिया है और टीवी को असेंबल करना बिल्कुल इजी था। वैसे आप वॉल माउंट भी करवा सकते हो टोल फ्री पे कॉल करके। और यहाँ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, बेजल लेस टीवी आपको ये देखने को मिल रहा है और मेटेलिक बेजल आपको देखने को मिल रहे हैं, वो भी इतने कम बजट में। और वैसे मैं आपको बता दूं, टेबल टॉप प्लास्टिक के दिए हुए हैं, ओवरऑल क्वालिटी ठीक है। और सामने की तरफ टीसीएल की ब्रांडिंग मिल जाती है और आगे की तरफ व्हाइट कलर की लाइट ग्लो करती है। देखो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी मुझे इस टीवी की काफी शानदार देखने को मिली है। साथ ही इस टीवी के पोर्ट्स पे भी एक नजर डाल लेते हैं। तो टू HDMI port दिए हुए हैं, यूएसबी 2.0 का पोर्ट मिल जाता है, RJ45 port दिया हुआ है, एंटीना पोर्ट भी दिया हुआ है और साथ ही AV इन का पोर्ट मिल जाता है। और अच्छी बात 3.5 mm ऑडियो जैक भी मिल जाता है। ओवरऑल सारे ही पोर्ट से देखने को मिल रहे हैं। एक एक्स्ट्रा यूएसबी पोर्ट रहता तो और भी बेटर रहता, लेकिन जिस बजट में ये टीवी आ रहा है आप इसे इग्नोर कर सकते हो। इस टीवी के स्पेक्स भी देख लेते हैं। तो इसमें क्वाड कोर सीपीयू देखने को मिल रहा है और इसकी मैक्सिमम क्लॉक स्पीड 1.4 गीगाहर्ट्ज तक जा सकती है।
GPU G thirty one M P two देखने को मिल रहा है। और यहाँ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इस टीवी में वन जीबी की रैम लगी हुई है, एट जीबी का स्टोरेज मिल जाता है जिसमें से फोर जीबी यूजेबल है। कनेक्टिविटी ऑप्शंस की बात करूँ तो वाईफाई फाइव और ब्लूटूथ फाइव दिया हुआ है। वैसे R J forty five port भी मिल जाता है, तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपको लैन से काफी अच्छी स्पीड मिल जाएगी। और फ्रेंड्स आपको भी पता है कि एक टीवी में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, उसकी डिस्प्ले। और ये टीवी जिस बजट में आ रहा है फुल एचडी डिस्प्ले प्रोवाइड करवा रहा है, जिसका रेजोल्यूशन 1920 बाई टेन एटी देखने को मिल रहा है। सिक्सटीन बाई नाइन का एस्पेक्ट रेशियो दिया हुआ है, कॉन्ट्रास्ट रेशियो 4000 बाई वन देखने को मिल रहा है। और यहाँ फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कलर्स मुझे काफी शानदार देखने को मिल रहे हैं जिस बजट में ये टीवी आ रहा है। जैसा कि आप देख पा रहे हो ब्लैक्स भी काफी अच्छे से ये टीवी हैंडल कर पा रहा है और काफी नेचुरल मुझे क्वालिटी देखने को मिल रही है। जैसा कि आप वीडियो कंटेंट वगैरह आप देखोगे तो आपका एक्सपीरियंस काफी नेक्स्ट लेवल रहने वाला है। और अच्छी बात मुझे ये भी लगी, ये टीवी एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है, तो अगर आप एच डी आर कंटेंट देखते हो तो वहां भी आपका एक्सपीरियंस काफी नेक्स्ट लेवल रहने वाला है। और इस टीवी में 260 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, जो कि काफी अच्छी खासी है जिस बजट में ये टीवी आ रहा है। और इस टीवी में काफी सारे पिक्चर मोड दिए हुए हैं और मुझे पर्सनली स्टैंडर्ड मोड काफी शानदार देखने को मिला, क्योंकि जैसे ही मैंने स्टैंडर्ड मोड पे किया तो मुझे कलर्स काफी अच्छे देखने को मिले। और इस टीवी में 178 डिग्री का व्यूइंग एंगल देखने को मिल जाता है, तो आप ये टीवी को कहीं से भी देखो आपको कोई भी नेगेटिव देखने को नहीं मिलेगा। और फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है कि जनरली 10,000 के बजट में अधिकतर ब्रांड एचडी डिस्प्ले ही प्रोवाइड करवाते हैं, लेकिन यहाँ टीसीएल ने फुल एचडी डिस्प्ले के साथ टीवी लॉन्च किया है और ये अपनी प्राइस को जस्टिफाई भी करता है। साथ ही इस टीवी की अगर मैं ऑडियो क्वालिटी की बात करूं तो 24 वोट के डाउन फायर स्टीरियो स्पीकर दिए हुए हैं, तो ऑडियो का सैंपल मैं आपको टेस्ट करा देता हूं। तो जैसा कि अभी मैंने आपको ऑडियो की क्वालिटी टेस्ट कराई, ऑडियो की क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी सुनने को मिली। डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट इस टीवी में देखने को मिल जाता है। और 24 वोट के स्पीकर के अकॉर्डिंग देखो यहाँ मैं आपको बता दूं, रूम में अगर आप टीवी को लगाओगे तो आपको अलग से सब वूफर लगाने की वैसे जरूरत नहीं है। साथ ही इस टीवी में मल्टी ऑडियो प्रीसेट से आपको देखने को मिल जाते हैं, तो आप अपने हिसाब से ऑडियो को चूज कर पाओगे। ओवरऑल देखो मैं यहाँ आपको बता दूं फ्रेंड्स, जिस बजट में ये टीवी आ रहा है आप इस टीवी के लिए जा सकते हो, क्योंकि डिस्प्ले क्वालिटी ने भी मुझे काफ़ी इंप्रेस किया है और ऑडियो की क्वालिटी भी मुझे काफी अच्छी सुनने को मिली। तो कुछ इस तरीके का आपको इस टीवी का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सारी हाईलाइट ओटीटी ऐप्स आपको स्क्रीन पे दिख ही रही हैं और android tv है। यहाँ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स 11 वर्जन आपको देखने को मिल रहा है और इन फ्यूचर में जैसे ही लेटेस्ट अपग्रेड आएगा तो आप ये इस टीवी को अपग्रेड भी कर पाओगे। सारी ओटीटी ऐप्स आपको स्क्रीन पे दिख ही रही है और android tv है तो आप इन फ्यूचर में कोई भी ऐप्स डाउनलोड कर पाओगे। इस टीवी की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो अभी ये लिस्टेड है nine thousand nine hundred ninety rupees में। और यहाँ फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं फेस्टिवल सेल चली रही है, तो यहाँ आपको बैंक डिस्काउंट के बाद ये टीवी नाइन थाउज़ेंड के बजट में मिल रही है, फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ है। तो फ्रेंड्स बिना किसी डाउट आप इस टीवी के लिए जा सकते हो। बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, टीसीएल एक अच्छा ब्रांड है और टीसीएल के प्रोडक्ट काफ़ी टाइम से मार्केट में आ रहे हैं और इनकी सर्विस भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। और फ्रेंड्स साथ ही इसी टीवी की अगर मैं रिमोट की बात करूं तो काफ़ी लार्ज साइज का रिमोट देखने को मिल रहा है और वेट कमी है। और मुझे इस रिमोट की अच्छी बात यह लगी, इसमें हॉट कीज भी देखने को मिल रही है नेटफ्लिक्स प्राइम वीडियो की, और बाकी के सारे जो रिमोट में बटन्स आते हैं वैसे ही इस रिमोट में देखने को मिल रहे हैं। ओवरऑल रिमोट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है जिस बजट में ये टीवी आ रहा है। तो यही था इस टीवी का ओवरऑल रिव्यू। आई होप आपके लिए ये वाला वीडियो यूजफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस टीवी के रिगार्डिंग आपका कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। और अगर आप पहले से ये वाला टीवी यूज कर रहे हो तो अपना फीडबैक भी जरूर शेयर कर देना, बाकी के व्यूअर्स को भी हेल्प हो जाएगी। So thanks for watching, have a nice day. जय हिंद, वंदे मातरम।